Hello everyone, welcome to my channel. Kalyug अंतिम युग, अंधेरे का वो युग जब असुरी शक्तियां कुछ इस हद तक आगे बढ़ जाएंगी कि उन्हें रोक पाना एक आम इंसान के लिए नामुमकिन साबित होगा। इसीलिए कलयुग में भेजा गया है इन्हीं असुरी ताकतों के जवाब देने, उनकी ताकत का मुकाबला करने के लिए सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट अवतार विष्णु भगवान के कल्कि के रूप में, जो अपनी ताकत के द्वारा, अपनी बुद्धि के द्वारा, चौसठ कलाओं के द्वारा, अपने डिवाइन विजडम के द्वारा पूरी तरह तैयार कलयुग में हर उन असुरी ताकत का जवाब देने के लिए और उनकी सेना भी, सारे देवी देवतागण भी आज इस धरती पर सभी विनाशकारी सोच का जवाब किस प्रकार देना है और किस प्रकार उनमें परिवर्तन लाना है, इसकी तैयारी यूनिवर्स के द्वारा पूरी की जा चुकी है। आने वाला समय गवाही देगा कि किस प्रकार लाख षड्यंत्र रच ले असुरी ताकत, लेकिन उनका विनाश होना एक न एक दिन निश्चित है। ऐसा ही युगों युगों से चलता चला आ रहा है और इस युग के एंड होने पर भी वही बातें लोगों के समक्ष आएंगी। स्वर भानु ने भी, जो आज राहु केतु के नाम से जाने जाते हैं, जिनका नाम स्वर भानु था, यानी वो जब राहु केतु में नहीं बांटे गए थे, स्वर भानु वो असुर जिसने की चोरी चुपके अमृत की कुछ बूंदें चख ली, अपने गले के नीचे उतार ली, तो क्या मोहिनी रूप धरे विष्णु भगवान को उनकी चालाकी यानी स्वर भानु की चालाकी का पता नहीं चला या स्वर भानु को सजा नहीं मिली? भले ही वो अमर हो गए राहु केतु के रूप में, क्योंकि उन्होंने अमृत की कुछ बूंदें चख ली थी, लेकिन उनके दो टुकड़े किए गए राहु और केतु के रूप में, जो आज भी इस धरती पर मौजूद हैं, छाया ग्रह कहलाते हैं। आज मैं बात कर रही हूं Kalki Avatar की। क्योंकि Kalki Avatar Kalyug के वो हीरो जिनके अगेंस्ट बहुत सारे विलेन खड़े हैं और खड़े होंगे फ्यूचर में भी, लेकिन क्या उनके द्वारा, उन विलेंस के द्वारा, उन असुरी शक्तियों के द्वारा रचे गए षड्यंत्र की जाल में क्या Kalki Avatar फंस जाएंगे? क्या उन्हें षड्यंत्रों के बारे में पता नहीं चल पाएगा? या थर्ड पॉइंट, पता चलने के बाद भी वो सही समय का इंतजार करेंगे? आज जानिए इन तीन बातों की डिटेल्स मेरे वीडियो के द्वारा। Kalki Avatar वो सक्षम अवतार, चौसठ कलाओं के वो ज्ञाता जिन्हें हराना आज के युग में कली राक्षस जो Kalki Avatar के विरुद्ध फाइनल वॉर में उतरेगा, लेकिन उसके पहले अपनी ताकत के द्वारा, अपनी विनाशकारी बुद्धि के द्वारा उन असुरी लोगों को, उन असुरों को जो आज पृथ्वी पर मौजूद हैं, इंसान के रूप में जिनकी सोच विनाशकारी बन चुकी है, और अधिक उन्हें लालच, स्वार्थ, जलन, छल, कपट, इनके द्वारा, इनके रास्ते पर कली डेमन ऐसे लोगों को आगे की ओर ले जाएगा। जब होगा अधर्म का बोलबाला, तब Kalki Avatar जो स्टार्ट कर चुके हैं अपना खेल दिखलाना, पूरी तरह से उस खेल को खत्म करेंगे। Kalki Avatar को ऐसा नहीं हो सकता कि उनके खिलाफ जो षड्यंत्र रचा जा रहा है या रचा जाएगा उनके बारे में उन्हें कानों कान खबर नहीं। पहली बात मैंने क्लियर की। दूसरी बात, क्या उन षड्यंत्रों को झेलने के लिए और उसका जवाब देने के लिए Kalki Avatar सक्षम है? बिल्कुल सक्षम है, क्योंकि उनके जैसा ताकतवर और बुद्धिमान इस पृथ्वी पर कोई नहीं। और तीसरा पॉइंट जो मैंने कहा था, क्या वो सही वक्त का इंतजार करेंगे हर षड्यंत्र का जवाब देने के लिए? बिल्कुल। कली डेमन चाहे शुक्राचार्य के अंडर में, शुक्राचार्य यानी असुरों के गुरु, उनके अंडर में भले ही कली डेमन फल फूल रहा हो, उसकी विनाशकारी बुद्धि के बल पर वो चाहे कितनी भी गलत सोच यहाँ पर यानी पृथ्वी पर रखे, उसका बीज बोए, लेकिन कांटों के पेड़ ज्यादा दिन नहीं टिकते, सूख जाते हैं। तो फूलों का मौसम Kalki Avatar की बुद्धि के द्वारा फिर से एक बार इस धरती पर आएगा। पतझड़ के बाद मौसम बदलता ही है, तो Kalki Avatar भी हर षड्यंत्र का जवाब देने के लिए पूरी तरह तैयार। उन्हें हर चीज के बारे में पता है। आप लोग ऐसा मत सोचिए कि Kalki Avatar के अगेंस्ट कोई भी इस दुनिया में, चाहे वो कितना बड़ा असुर और असुरी ताकत वाला इंसान या कली डेमन क्यों ना हो, लेकिन कोई षड्यंत्र रच ले और Kalki Avatar को कानों कान खबर ना हो या वो डर के चुप बैठ जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बल्कि कब कौन सा एक्शन लेना है और किस समय लेना है, किस समय दुश्मन को जवाब देना है, किस तरह षड्यंत्रकारियों की अकल ठिकाने लगानी है, सही मौके पर राइट एक्शन लेकर Kalki Avatar अपने मिशन को युग परिवर्तन के तहत आगे बढ़ा रहे हैं और बढ़ाएँगे। तो हर षड्यंत्र जो उनके खिलाफ जो भी कोई रचेगा, उन सब के बारे में कोई भी ऐसी कॉन्स्पिरेसी नहीं होगी जिसके बारे में Kalki Avatar को पता नहीं होगा। जिस प्रकार असुरी ताकत का दल बहुत अधिक मजबूत है, उनके खबरी चारों ओर फैले हुए हैं, उसी प्रकार Kalki Avatar, कल्कि देव, उनके भी खबरी चारों ओर फैले हुए हैं। प्लस उन्हें किसी खबरी की जरूरत इसलिए भी नहीं पड़ेगी क्योंकि उनके पास वो ऑसम डिवाइन पावर यूनिवर्स ने प्रदान की है कि उन-, उन्होंने अपनी आंखें बंद की और सारा कुछ उनकी आंखों के सामने एक सेकंड में आ जाएगा। तो ये बिल्कुल मत सोचिए कि वो किसी षड्यंत्र का शिकार हो जाएंगे या उन्हें कोई शतरंज के खेल में मात दे सकता है। वो है कल्कि देव, जो चौसठ कलाओं के साथ, भगवान शिव के आशीर्वाद के साथ, परशुराम के आशीर्वाद के साथ धरती पर आए हैं एक डिवाइन मिशन को कंप्लीट करने के लिए। Thank you very much for watching my video.